ये भाजपाब में घवराहट की निशानी है लगातार आप सिवराज जी को और महाराज दौनों को गेर रहेते हैं तीन केंद्री मंतरी आए हैं और वो भी कही ना कहीं सीएम पतिकें जहरे माने जा सकते हैं अब लगाता आप देखते कौन किसको निफ्टाता रहे मोदी जी कह रहे हैं कि जंग लगा लोहा है जहां भी सरकार उनकी रहती है यह नरेन मोदी जी किसी प्रधान मंतरी के कभी ऐसे वचन आपने सुने है गया इस प्रधार के भाशन करी सुने है गया यह इतना एक निचले स्तर पर जाके यह बात करते हैं कि हमें इस बात का दुख होता है कि प्रधान मंतरी के प्रद्टी गरिमां को यह गिराते हैं इस बार बिकाव माल को टिकेट नहीं मिलेगा टिकाव माल को मिलेगा कि अधिर सौ प्रतिशन सौ प्रतिशन और जो और जो और जो व्यापम के घोटाले में बहुत सारे प्रकरण अभी भी पेंडिंग हैं उसके अंदर भी हम लोग सुषन जाज कराएंगे लेकर उनके आरोपी टिकेट की लाइन में भी है ऐसे में कोई डारेक्ट जो अपराधी उसमें रहा होगा उसको टिकेट नहीं मिलेगा रामनरेश आदम की और उनके बेटे मोधी जी कह रहे हैं कि कॉमरेश जंग लगा लोगा है यह नरेद मोधी जी किसी प्रधानमंतरी के कभी ऐसे वचन आपने सुने है इस प्रकार के भाषन कभी सुने है कि यह इतना एक निचले स्थर पर जाके यह बात करते हैं कि हमें इस बात का दुख होता है कि प्रधान मंतरी के पड़ की गरिमा को यह गिराते हैं कॉंग्रिस अपना नेरेटिव जो है कॉंग्रिस अपनी नेरेटिव बनाती है अपनी चार दिवारों में अपने चार लोगों के साथ अपने चार प्रष्टों पर नेरेटिव बंद कमरे में नहीं बनाई जाती है नेरेटिव सीमित लोगों की द्वारा नहीं बनाय जाता नेरेटिव प्रष्ट पर लिकर नहीं बनाय जाता narrative इस देश की जनता अपने दिलों में अंकित करके बनाती है और मुझे पूरा विश्वास है कि मध्यप्रदेश की 9 करोड जनता की दिलों में ये मन में मोदी जी हैं जैसे मोदी जी के मन में मोदी जी हैं क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूले ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर